नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि श्रावण का महीना लग चुका है और श्रावण के महीने में माँ पार्वती और शिव भगवान दोनों ही पूजे जाते हैं। आज मैं आपको जो कहानी सुनाने जा रही हूँ वो शिव भोले और माँ पार्वती की कहानी है। उम्मीद करती हूँ आप सभी को ये कहानी बहुत पसंद आएगी। एक बार शिव जी ने पार्वती को बहुत अनोखी बात बताई और वो क्या थी वो मैं आज की आपको इस कहानी में बताने जा रही हूँ। माता पार्वती ने भगवान शिव से कहा, प्रभु, मैंने पृथ्वी पर देखा है कि जो व्यक्ति पहले से ही दुखी हैं आप उनको और भी ज़्यादा दुख प्रदान करते हो और जो सुख में हैं आप उसे दुख देते ही नहीं। भगवान शिव ने कहा माता पार्वती को कि चलो हम पृथ्वी पर चलते हैं, वहीं मैं इस बात का जवाब आपको दूंगा। दोस्तों, दोनों इंसानी रूप में पति पत्नी का रूप लेकर नीचे ज़मीन पर आ गए। एक गांव के पास उन्होंने डेरा जमा लिया। शाम का समय था। भोले बाबा ने माता पार्वती को कहा, हम मनुष्य रूप में यहाँ आए हैं, इसीलिए यहाँ के नियमों का पालन करते हुए हमें यहाँ पर भोजन करना पड़ेगा और बनाना भी पड़ेगा। तो मैं क्या करता हूँ कि मैं भोजन की सामग्री लेकर आता हूँ और तुम भोजन बनाने की व्यवस्था करो। भगवान के जाते ही माँ पार्वती रसोई में चूल्हे को बनाने के लिए बाहर से ईंटें लेने गई। माँ पार्वती ने देखा कि गांव में कुछ मकान जर्जर हो चुके हैं। उन्होंने वहाँ से ईंटें लाकर चूल्हा तैयार कर दिया। दोस्तों, चूल्हा तैयार होते ही भगवान वहाँ पर बिना कुछ लिए, कोई भोजन की सामग्री नहीं लेकर आए, वो वो ऐसे ही वापस आ गए। उन्हें देखकर माँ पार्वती ने कहा कि आप तो कुछ भी सामान लेकर नहीं आए, मैं भोजन कैसे बनाऊंगी? अब भगवान बोले, पार्वती, तुम्हें इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। भगवान ने माता पार्वती से पूछा कि मुझे ये बताओ, तुम चूल्हा बनाने के लिए ईंटों को कहाँ से लाई?
माँ पार्वती ने कहा, प्रभु, इस गांव में बहुत से ऐसे घर हैं जिनका रख रखाव सही ढंग से नहीं हो रहा। उनकी जर्जर हो चुकी दीवारों से मैं ईंटें निकाल कर ले आई और चूल्हा को बना लिया। अब भगवान भोलेनाथ ने कहा, पार्वती, जो घर पहले से ही खराब थे तुमने उन्हीं में से ईंटें निकाल कर और भी खराब कर दिया। सही घरों की दीवारों से भी तो ईंटें ला सकती थी, जो अच्छे घर थे वहाँ से भी तो ईंटें ला सकती थी। इस पर माँ पार्वती बोली, प्रभु, उन घरों में रहने वाले लोग अपने घर का अच्छे से रख रखाव कर रहे थे और वो घर इतने सुंदर लग रहे थे कि मैंने वहाँ से ईंटें निकालना ठीक नहीं समझा, तो जो जर्जर हो चुके थे वहीं से मैं ईंटें लेकर चूल्हा बनाने लग गई। अब भगवान माँ पार्वती को कहने लगे, यही तो था तुम्हारे प्रश्न का उत्तर जो तुमने मुझसे पूछा था। अब तुम ही बताओ, जिन लोगों ने अपने घर का रख रखाव अच्छी तरह से किया है, यानी सही कर्मों से अपने जीवन को उन्होंने सुंदर बना रखा है, उन लोगों को मैं भला कैसे दुख दे सकता हूँ। मनुष्य के जीवन में जो भी सुखी है वो अपने कर्मों के द्वारा सुखी है और जो दुखी है वो अपने कर्मों के द्वारा दुखी है। इसीलिए हर एक मनुष्य को अपने जीवन में ऐसे ही कर्म करने चाहिए जिससे इतनी मजबूत व खूबसूरत इमारत खड़ी हो कि कभी भी कोई भी उसकी एक ईंट भी ना निकाल पाए। तो दोस्तों, इस कहानी का अभिप्राय ये है कि काम थोड़ा मुश्किल ज़रूर है, लेकिन हमें अपनी सोच सकारात्मक रखनी होगी। सोच को सकारात्मक रखेंगे और निस्वार्थ भाव से हम कार्य करेंगे तो हमें सफलता ज़रूर मिलेगी और हमें जीवन भी अच्छा मिलेगा और हमें सुख साधन भी अच्छे से प्राप्त होंगे। भगवान शिव और माँ पार्वती की ये कहानी हमें यही शिक्षा देती है कि हम चीज़ों को संभाल के रखें, अपने आप को इस काबिल बनाएं कि हम अपने अच्छे कर्म करें और उन कर्मों के फलस्वरूप ही हमें सुख की प्राप्ति हो। मिलती हूँ कोई और श्रावण की कथा लेकर, क्योंकि अभी श्रावण का महीना है तो एक आध कथा और लेके आऊँगी आपके सामने माँ पार्वती और शिव भोले की। तब तक राम राम।